नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे ashok ETUTOR यूट्यूब चैनल में। दोस्तों मेरा नाम अशोक सैनी है और देख लेते हैं आज इसकी इस वीडियो में कि हमारे पास 50 वाट का mono perc technology solar panel और loom solar का solar charge controller और 5 वाट की डीसी ट्यूबलाइट्स हैं जो कि डीसी ऑपरेटर होगी, 5 वाट वाट की दो ट्यूबलाइट्स हैं। इनकी unboxing की वीडियो हमने ऑलरेडी पब्लिश कर दी थी, आपने देख ली। अब हम इस वीडियो में आपको बताएंगे इसकी testing करके, यानी कि जो 50 वाट का solar power, आ, solar panel है ये हमको कितनी पावर जनरेट करके दे रहा है, जिससे हमारी बैटरी भी चल पाएगी, बैटरी ऑफ चार्ज होगी, प्लस डीसी लैम्प भी चलेंगे और एक मैं डीसी फैन भी चलाने का प्लान है। इसके लिए मैं ये सिस्टम मेरे पास आया, तो डीसी फैन भी चल रहा है नहीं चल रहा वो सब हम आपको इस वीडियो में देख के बताएंगे। तो अभी मैंने यहाँ पे पैनल जो है इससे मैंने वायर कनेक्ट कर दिए हैं, आपको बता देता हूँ, और इसको पैनल को हम धूप में रख के आएंगे फिर इसकी चेक करेंगे। पहले आप बैक साइड में टेक्निकल इसकी स्पेसिफिकेशन बता देता हूँ आपको। यहाँ पे देखें, कैमरा मैन से बोलूँगा दिखाएं थोड़ा सा पास करके। तो यहाँ पे देखें इसकी बैक साइड में देख लेते हैं पहले। सबसे पहले इसकी जो टेक्निकल यहाँ पे स्पेसिफिकेशन यहाँ पे लिखी, ये टेस्ट रिपोर्ट है इसकी, सभी पैनल के पीछे टेस्ट रिपोर्ट होती है वो आप पीछे आती है। तो यहाँ पे देखिए टेक्निकल स्पेसिफिकेशन क्या है, इसमें मैक्सिमम पावर इसमें जो है वो 50 वाट का ये पैनल है mono perc technology बेस्ड, और मैक्सिमम पावर वोल्टेज इसमें 20 वोल्ट है। मैक्सिमम पावर करंट इसकी 2.51 है। इसके बाद शॉर्ट सर्किट करंट इसमें 2.65 एम्पियर हमको मिलेगी। ओपन सर्किट वोल्टेज 22.5, ये चीज़ इसकी इंपॉर्टेंट होती है। 22.5 वीओसी इसको बोलते हैं, ओपन सर्किट वोल्टेज ये, और मैक्सिमम इससे वोल्टेज हमको 600 वाट वोल्ट हमको मिलेंगे। यहाँ पे जंक्शन बॉक्स की बात करें तो यहाँ पे junction box I P sixty eight rating का जंक्शन बॉक्स मिल जाता है, जो कि फुली टोटली वाटर प्रूफ रहता है। क्योंकि ये पैनल आ, हमेशा ओपन एरिया में लगाया जाता है तो वहाँ पे पूरी वाटर इसमें अंदर नहीं जाएगा, तो शॉर्ट सर्किट की प्रॉब्लम हमको नहीं मिलेगी। तो इसकी टेक्निकल स्पेसिफिकेशन, इसके पैरामीटर आपको है। अब इसको हम रख देते हैं धूप में और फिर इसकी हम आ, इसका आउटपुट चेक करते हैं, हमको कितना वोल्टेज मिल रहा है, ये सब आपको बताते हैं। पैनल मेरा 50 वाट का mono perc टेक्नोलॉजी का, इसको मैंने ओपन धूप में रख दिया हमने, और अभी धूप अच्छी हमको मिल रही है। तो यहाँ पे मेरे पास ये दो वायर आए हैं, इसमें से वायर को मैं पहले वीओसी देख लेते हैं, एम्पियर देख लेते हैं, इसके बाद फिर हम इसको इसमें solar charge control कनेक्ट करेंगे, डीसी ट्यूबलाइट कनेक्ट करेंगे और बैटरी कनेक्ट करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले देख लेते हैं इसका वीओसी हमको कितना मिल रहा है। यहाँ पे मल्टीमीटर, मल्टीमीटर को मैंने सेट किया यहाँ पे, चूँकि वीओसी इसकी 22.5 वोल्ट है तो मल्टीमीटर हमने 22 मतलब 200 वोल्ट पे सेट कर दिया, आप देख सकते हैं डीसी पे। अब हम इसको यहाँ पे इसमें लगाते हैं, कनेक्ट करके देखते हैं, आपको बताते हैं। तो यहाँ पे देखें आ, अभी हमारा ये स्विच ऑफ, ऑफ है, ऑन करूँगा, मैंने स्विच लगा दिया चेक करने के लिए। तो ये स्विच से देखें हम यहाँ पे 22.7, जबकि वीओसी वहाँ पे मेंशन है 22.5, तो जो वीओसी उससे ज़्यादा ही हमको यहाँ पे देखने को मिल रही है, है ना, 22.67 करीब हमको मिल रही है। अब इसका एम्पियर भी हम चेक करके बता दें, वहाँ पे 2.5 कुछ एम्पियर था, तो एम्पियर सेट करने, चेक करने के लिए मैं मल्टीमीटर सेट करता हूँ, उधर ये कर लेता हूँ, इधर एम्पियर में इसको मैं सेट कर देता हूँ एम्पियर वाली रेंज में, ये सेलेक्ट कर दिया मैंने, डीसी एम्पियर हमको चेक करना है।
तो यहाँ पे देखें हमको एम्पियर देखने को मिल रहा है वन पॉइंट एट सेवन, ठीक है, टू पॉइंट कुछ एम्पियर था वहाँ पे, लेकिन वन पॉइंट एट सेवन मिल रहा है। धूप के अकॉर्डिंग ये कम ज़्यादा होता रहता है। तो यहाँ पे हमको ये एम्पियर यहाँ पे देखने को मिल रहा है one point eight seven eight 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 nine जी कुछ मिल रहा है, ठीक है। अब इसके कनेक्शन हम करेंगे इस solar charge controller में, फिर हम ये डीसी जो ट्यूबलाइट है इनका कनेक्शन करेंगे, बैटरी कनेक्शन करेंगे, बैटरी चार्जिंग कितनी एम्पियर और वोल्ट हो रही है वो सब आपको बताएंगे, ठीक है। तो पहले स्विच कर देता हूँ आप, अब फटाफट यहाँ पे मैं कनेक्शन कर लेता हूँ। तो ये हमारा solar charge controller है, इसके बारे में देख लें कनेक्शन आपको बता दूँ थोड़ा सा मैं कैसे कैसे करना है आपको। यहाँ पे देखें कैमरा मैं बोलूँगा, यहाँ पे आपका solar के ये प्लस एंड माइनस आया तो यहाँ पे हमको पॉजिटिव लगाना है, यहाँ पे नेगेटिव लगाना है। इसके बाद बैटरी का नेगेटिव यहाँ पे लगाना है, बैटरी का पॉजिटिव यहाँ पे कनेक्ट करना है, लोड नेगेटिव लोड पॉजिटिव, साथ में यूएसबी यहाँ पे हमको कनेक्टर दिया, यहाँ पे यूएसबी से हम हमारे मोबाइल चार्ज कर सकते हैं और अदर मोबाइल यूएसबी से ऑपरेटेड हमारे सिस्टम चला सकते हैं बारह वोल्ट वाले। तो अब हम यहाँ पे करने वाले हैं इसके कनेक्शंस। तो यहाँ पे देखें हमारे पास ये दो solar से हमारे कनेक्शन आ रहे हैं, ये स्विच के थ्रू मैंने ले लिए इसमें। तो एक्चुअली ये स्विच इसमें लगा दिया मैं, नेगेटिव में कोई दिक्कत नहीं है, इसमें लगा दी, एक वायर फ्लेक्सिबल था इसलिए इसमें लगा दिया मैंने स्विच को। तो ये हमारा नेगेटिव है, ये पॉजिटिव है। तो नेगेटिव को solar वाले नेगेटिव टर्मिनल कनेक्ट करते हैं हम यहाँ पे। आप देखें कनेक्शन आपको बिल्कुल ध्यान से करना है, अपोजिट कनेक्शन ना हो जाए सेफ्टी के हिसाब से। तो ये नेगेटिव में नेगेटिव कनेक्ट कर दिया हमने। इसके बाद में यहाँ solar का पॉजिटिव में पॉजिटिव कनेक्ट कर देते हैं हम, ठीक है, ये हो गया। इसके बाद में हमारे जो बैटरी से वायर आ रहे हैं, ये बैटरी से वायर, तो बैटरी का नेगेटिव नेगेटिव में और पॉजिटिव पॉजिटिव में कनेक्ट कर देते हैं। यहाँ पे देखें आप, इस तरीके से आपको कनेक्शन करना है। कनेक्शन करना वेरी ईजी है। जैसे ही हम इसमें कनेक्ट करें, बैटरी हमारी यहाँ पर चार्जिंग और लो बैटरी का इंडिकेशन जो भी है वो आ जाएगा। तो ये हमने कनेक्ट किया यहाँ पे पॉजिटिव, ये देखें। अब यहाँ से मैं solar सप्लाई ऑन करता हूँ, पहले ये solar सप्लाई ऑन करी तो यहाँ पे देखें एलईडी ब्लिंक हो गई हमारी चार्जिंग की, यानी कि बैटरी हमारी चार्ज हो रही है, ठीक है। यदि ये लो इंडिकेशन आता तो क्या होता हमारा कि बैटरी जो है डिस्चार्ज हो रही है हमारी, ठीक है। अब बैटरी अभी चार्ज फुल है हमारी, इसलिए ये यहाँ पे ब्लिंकिंग करना बंद होगा। अभी हम लोड कनेक्ट करेंगे तो हमारे लोड में बैटरी डिस्चार्ज होगी, फिर आपको और अलग से ब्लिंकिंग आई। ये हमने लोड नेगेटिव कनेक्ट कर दिया और ये लोड हमारा पॉजिटिव है, तो इसको मैं यहाँ पे कनेक्ट कर देता हूँ। जैसे कनेक्ट करेंगे हमारा लैंप ऑन हो जाएगा। अभी देखते हैं हम, ये एक लैंप ऑन हो गया, ये दूसरा लैंप ऑन हो गया। इसके बाद में हमारा बैटरी फुल चार्ज है और अब आपको बता देते हैं पूरा testing करके। तो दोस्तों देख सकते हैं अभी ये मेरा पूरा कनेक्शन हो चुका है। यहाँ पे यहाँ पे एक बार मैं आपको बता दूं, यहाँ पे solar कनेक्ट कर दिया, बैटरी कनेक्ट कर दी और ये मैंने डीसी लैंप हमारे जो ट्यूबलाइट है वो ऑन कर दी। डीसी लैंप में स्विच है, इसकी मदद से आप ऑन ऑफ कर सकते हैं। ये देखें ये solar चल रहा है, साथ में हमारी बैटरी चार्ज हो रही है, हो रही नहीं हो रही मैं आपको बताऊँ, वो टेस्ट करके आप देखते रहें। अगर testing हमको बताते हैं बैटरी चार्ज हो रही नहीं हो रही, पहले इसके लिए हमको करना पड़ेगा कि बैटरी से हमारा लोड चल रहा है तो पहले हम solar सप्लाई क्या करेंगे, यहाँ पे ऑफ करेंगे और इसके बाद बैटरी को डिस्चार्ज होते देखेंगे, फिर चार्ज करेंगे हम, है ना। तो अभी हम यहाँ पे देख लेते हैं, पहले इसमें लगा देते हैं मल्टीमीटर, हम कनेक्ट कर देते हैं यहाँ पे। ये यहाँ पे देखें बैटरी अभी चार्ज हो रही है, मतलब solar सप्लाई ऑन है हमारी, बैटरी चार्ज हो रही है, ठीक है। तो बैटरी का वोल्टेज चेक करते हैं पहले तो हम, ये बैटरी का वोल्टेज हमको चौदह पॉइंट कुछ दिख रहा है, ठीक है, बैटरी फुल चार्ज है हमारी। अब क्या होगा, यहाँ चार्जिंग फ्री बता रहा है, तो हम क्या करेंगे solar सप्लाई कट करेंगे और हमारा लोड ऑन रहने देंगे तो बैटरी हमारी डिस्चार्ज होगी, है ना।
तो ये यहाँ पे हमने अभी solar सप्लाई हमें डिस्कनेक्ट कर दी है।
जैसे डिस्कनेक्ट की बैटरी हमारी डिस्चार्ज होने लगी, देखो बारह पॉइंट सात, बारह पॉइंट छः और देखें ये बारह पॉइंट पाँच होने वाला है, ये देखो। तो इससे क्या प्रूव हो रहा है कि हमारा लोड पूरा बैटरी पे चल रहा है अभी और बैटरी हमारी डिस्चार्ज हो रही है, ठीक है। और ये हमारा जो solar charge controller है ये हमारा काम कर रहा है। अब जैसे ही हमारा solar ऑन करेंगे तो ये बैटरी हमारी क्या होगी, चार्ज होने लगेगी। ये अभी अब आप बताते हैं, देखो अभी बैटरी डिस्चार्ज हो रही है, देखो बारह पॉइंट थ्री हो गया, अभी और इससे डाउन होने देते फिर इसको हम चार्ज करेंगे। ये देखो बैटरी डाउन हो गई हमारी, मतलब डिस्चार्ज हो रही है। अब जैसे ही मैं स्विच ऑन करूंगा, मतलब अभी देखो यहाँ भी एक कुछ चीज़ और देख लें, यहाँ पे solar चार्जिंग हमारी इंडिकेशन कोई नहीं आ रहा, मतलब बैटरी चार्ज नहीं हो रही है। जैसे ही हम स्विच ऑन करेंगे मतलब solar सप्लाई हमको मिलेगी। तो देखो यहाँ पे चार्जिंग सप्लाई आ गई, इधर ये वोल्टेज बढ़ने लगे, मतलब हमारी बैटरी चार्ज हो रही है यहाँ पे, ठीक है। तो बैटरी भी चार्ज कर रहा है हमारा solar charge controller, हमारे रोड लोड को भी रन कर रहा है दिन के समय में। तो यहाँ पे आपको क्या बेनिफिट मिलेगा, तो यहाँ से क्या प्रूव हुआ आपका कि एक्चुअली दिन के समय में आपका ये solar panel जो है आपका वह पूरी बैटरी को भी चार्ज कर रखेगा, आपके लोड को भी चलाएगा जितना उसकी कैपेसिटी, यानी 50 वाट कैपेसिटी, 50 वाट का आपका लोड, लोड चला सकते हैं, बैटरी चला सकते हैं, तो आप अनुसार आपको सेट करना है। और जैसे ही नाइट टाइम होगी तो solar panel हमारा काम करना बंद कर देगा, उस टाइम हमारा लोड पूरा बैटरी पे जाएगा। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, बैटरी आपको थोड़ा हाई कैपेसिटी रखना पड़ेगी। मेरे पास एक बैटरी है बारह वोल्ट सात एम्पियर की, आप इसमें ये solar charge controller है वो 24 वोल्ट पे भी ऑपरेट होता है, दो बैटरी रख सकते हैं सीरीज में, यानी 20 से 25 ए एच की बैटरी आप इसमें रख सकते हैं ताकि आपकी रात भर में आपको पूरा कंप्लीट लोड इससे मिल सके। तो इस तरीके से ये पूरा काम करता है। और मोनोक्रिस्टलाइन टेक्नोलॉजी बेस्ड ये पैनल है जो कि फुली आपको फुल जनरेशन आपको करके देगा जैसा आपको नीड है। तो ये एक छोटा सा प्रोजेक्ट आपको मैंने बताया, आई होप आपको पसंद आएगा, अच्छा लगेगा। आपके कम बजट में एक अप, अपना यदि घर में solar system लगाना चाह रहे हैं तो वो लगा पाएंगे आप। और जहाँ पे आपको दिन के समय पावर कट रहती है वहाँ पे अच्छा सा आपका मोबाइल चार्ज भी कर पाएगा, डीसी फैन भी चला पाएगा। तो यदि आप परचेज करना चाह रहे हैं तो उसके नीचे बेस्ट बाइंग लिंक इस वीडियो डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी, वहाँ से इसकी लेटेस्ट प्राइस चेक कर सकते हैं और खरीदना चाहते हैं उस लिंक के माध्यम से खरीद भी सकते हैं। और ये कम बजट का सिस्टम है जिससे आप दिन के समय जहाँ पे पावर कट का प्रॉब्लम रहती है वहाँ पे उस पावर कट की प्रॉब्लम को आप इस छोटे सिस्टम के माध्यम से आप सॉल्व कर सकते हैं।